जी, जो नहीं पिया है उसको भी पीएमसी भेजवा रहा है।
वो तो सुनिए
पूरा लोग हे खरा।
इ सब आदमी हमनी के पूर्ति करी। मान ली जे एकर त उपलब्ध सरकारे न करता।
और छपरा में बहुत बड़ी दुर्घटना हुई है। एक गांव के ग्यारह आदमी की मृत्यु हो गई है जहरीले शराब पीने से। ये क्षेत्र है राजीव प्रताप रूडी का संसदीय क्षेत्र है एवं कृष्ण कुमार मंटू जो विधायक हैं अमनौर के, उन्हीं का क्षेत्र है, उन्हीं के बनो।
हाँ।
ये दोनों आदमी का क्षेत्र है और दोनों बहुत बड़े नेता हैं, उनके क्षेत्र में है। और एक घटना हुई है जहरीले शराब से। bihar में पूर्ण शराबबंदी है और प्रशासन को शायद खबर नहीं लगती है, क्योंकि वो लोग कुंभकर्ण वाले नींद में सोए रहते हैं या घूस लेते हैं, मालूम नहीं क्या कारण है। ग्यारह घरों का चिराग उजर गया और किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा, अभी तक कोई बड़ा नेता नहीं आया है। अच्छा, इन्हीं के इनके छोटे भाई जहरीले शराब पीने से उनकी मृत्यु हो गई। अपना नाम बताइए भैया।
कृष्णा महतो।
कृष्णा महतो हैं।
हाँ जी।
कहिया शराब पी ले रहे लोग लोग?
बुधवार बुधवार हाँ, बुधवार को
का बुधवार था
बुधवार को।
हाँ जी।
अच्छा, एगो बात बताई, ये लोग शराब पिए के रोज के आदत रहे कि?
हाँ। हमर भाई तो देखी एकर तो आदत लख कि पियत लख।
डेली पिया तो लगा
एकर आदत लख। हम हम समझा समझा के हम खुद थक गए हाँ। मतलब कि ये कहत नहीं है कि मत पी भाई, मत पी, ये खराब करी, हमने पी ले वैसे हमरा जैसन तू बन जो आ, अच्छा करी। ये दारू पीला से हम जानत है का नुकसान होगा, पैसा के नुकसान होखला, घर तोरा शरीर के नुकसान होखी, फिर घर में कलेश होखी, मतलब पारिवारिक मामला में हम खुद समझावत नहीं है।
उनकर बाल बच्चा?
उनके बाल बच्चा दो है, है हम्म, दोनों लड़की।
एक लड़का एक लड़की।
अब बताई उन लोग के परवरिश कैसे होई? उ तो चल गई कमाए वाला रहलन, अब तो काफ़ी मुश्किल हो गई बा।
अभी तो भइबे कैलक, क्या करिए अब, हमरा तो समझ नहीं क्या होती है।
अच्छा, ई शराब के बेचत रहे, ओकरा खिलाफ कोनो कार्रवाई भइल कि ना?
करवाई भाई, करवाई भैलक है, ए, ए, क्या नाम है, रामानंद माझी हमन एने किशनपुर के हुआ है
रामानंद माझी। कार्रवाई अभी कुछ नहीं हुआ आज।
कुछ नहीं हुआ
कुछ नहीं कार्रवाई हुआ है।
अभी कुछ
हाँ, कार्रवाई इसलिए नहीं हो रहा है से भेल्दी थाना घूस लेकर इनको ज- शराब बेचवाता है।
बढ़ावा देता है।
है वो भी कल भी एक लड़का जा रहा था chhapra, उसको भी रोक लिया वे।
थाना जबरदस्तियों करता,
हाँ, जबरदस्ती थाना कर रहा है, भेल्दी थाना पूरा ही जबरदस्ती कर रहा है।
बे, बेगुनाह लोगों के जेल में डालता
जी, जो नहीं पिया है उसको भी पीएमसी भेजवा रहा है।
वो तो सुनिए कहो ना कि मतलब ये कह रहा है कि अगर ज़्यादा बोलोगे तो हम आपके घर में ड्राम रख देंगे और आपको कहेंगे कि आप दारू बेचते हो, ऐसे भी थाना कहता है।
थान
कल कल का डेट में पांच ड्राम धराया, यहाँ थाना भेल्दी को कहा गया से चलिए अब देखिए, वो नहीं गया,
फिर उल्टा ही कह रहा था।
उठा कर वो ले गया, ड्राम उठा कर हटा दिया।
बताई पुलिस के भी मिली भगत बा, ऐसे कोई इनकार नहीं के कर सकत। यहाँ के पति रहनी है, रउआ ना मना करत नहीं हाँ
मने करत रहे त नहीं मानत रहलन।
पूरा घर उजर गईल
हम्म। त उ ओइजा गइनी दिन के त नहीं पीलन साँझ के पी के अइलन अइलन पी के खाना खइलन खा के सुतलन। आ सुतलन त कहतारन कि देख न कपारवा त फाटत हौ पूरा। रात के बेचैनी में एथी साढ़े बारह होत रहे तबले जागल रहन दू बजे रात ले जागल रहन अकेले डगर पर। भाग रही थी होने भाग रही थी होने पुल पर भाग रहे थे।
बेचैनी हो गल
हाँ बेचैनी हो गए।
नहीं हो गया।
हॉस्पिटल में कब भर्ती करनी लोग
हॉस्पिटल में एम्बुलेंस।
तो बुधवार का ही दिन भर्ती
वो हाँ
दिन के भर्ती करनी लोग रात के परेशान भइल काफ़ी देर हो गल
हाँ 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 दिन के दिन के करीब करीब
बज रहा था।
जैसे बारह घंटा बीत गया।
हाँ दो ढाई बजे रहे।
तब तक बहुत ज़्यादा ऊपर भाव कर
हाँ
हाँ।
देलक शराब।
आ ये एक लड़की ये है, इसको शादी ब्याह कौन करेगा, पढ़ाई
हाँ।
अब बताई सोचे वाला बात बा।
लिखाई कौन देगा पैसा?
खास करके यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि जिनका घर उजर गया है, जिनके घर से कमाने वाले अभी नहीं हैं, उनका क्या होगा, इस पर सरकार को सोचना चाहिए और उचित मुआवजा देना चाहिए जिससे कि परिवार का भरण पोषण हो सके एवं इनकी जीविका चल सके। घर देख रहे हैं, घर अब इसमें जो कमाने वाले थे उनकी मृत्यु हो गई है जहरीले शराब पीने से।
अब वही लड़का एक पीएमसी में ही भर्ती है।
एगो लड़का भर्ती बने हैं, उनका का भइल बा?
हाँ उसका बच्चा ये है।
इहे बाटे शराबे के बीमारी।
अभी तक ग्यारह आदमी कुल मर गए,
आँख से लइका के भी नइखे लौकत हमरा।
आँख के रोशनी चल गई बा।
हाँ।
बताइए आई
अच्छा से इलाज होई सर त ठीक हो जाए।
जो भी कहा होता है कहला
अच्छा से इलाज होई त अच्छा होइए जाए के बा आ ना अच्छा से इलाज होई त नहिए हो अच्छा होई।
अब इसमें सरकार को चाहिए कि जो भी पीड़ित हैं, जिनके आंखों की रोशनी चली गई है, उनका इलाज सही से कराया जाए एवं आगे यहाँ पे शराब ना बिके, शराब कोई ना पिए, इसका विशेष करके निगरानी रखा जाए। अच्छा, इहों के लोग के तो जिम्मेवारी बा कि शराब ना पियो, चाहे पिए वाला के मना करो, पुलिस के कहो।
वो तो जिम्मेवारी है ही है साहब। तो उस दिन त्योहार था, तो त्योहार की मतलब ये नहीं हुआ ना से किसी को जहर डाल दीजिए, जहर डाल कर दीजिए। उसी दूसरे गांव का भी पिया था तो उसका क्यों नहीं हुआ? हमारे गांव में क्यों हुआ? एक ही गांव में इतना हुआ क्यों?
सिर्फ इसी गांव के लोगों के साथ
जी सोनहो में पिया लोग तो सोनहो का चमार नहीं मरा, वो दूसरा लोग पिया मठिया पर का तो वो नहीं मरा। हमारे ये भाथा का क्यों मरा? केवल नोनिए क्यों मरा?
कि खाली नोनिया के चुन चुन के मुआवला है आखिर सब जात में पीले है तो सब जात के न होके के चाही।
कौन दुश्मनी रहे का उनका?
कोई दुश्मनी नहीं था,
अब कोई दुश्मनी तो ना रहे, दुश्मनी ना रहे, बाकी फिर तो अभी तो दुश्मनी कहिए दिला।
दुश्मनी कोई नहीं था।
जो चौकीदार हैं वो क्या कर रहे थे, क्योंकि उनके क्षेत्र में शराब बिकने से ग्यारह लोगों की मृत्यु हो गई है जहरीले शराब से। ये भी घर है एक, और इस घर के भी कमाने वाले इसी शराब के चपेट में आकर अब इस दुनिया में नहीं रहे। इस घर का क्या होगा, कमाने वाले नहीं हैं। के रनी है राहुल? हम्म?
पति देनी है।
हाँ।
अच्छा ई ई कब घ- कब के घटना है?
ये है छोटा छोटा बच्चे है
हाँ
कब के घटना है?
वो है बच्ची शादी करने लायक वो है।
परसों का।
परसों के रात के।
दिन में हो दू बजे पटना लेके जाते हैं तो दू बजे दिन में डीघा पुले पर ख़त्म।
पटना लेके जात नहीं था।
हाँ डीघा पुल पर।
अच्छा रउआ मना ना करी शराब उराब पिए से?
हम तो सब गांव भर के लोग के रोकीला।
हम्म।
गांव भर के लोग के रोकीला जे शराब मत पीही लोग।
हम्म हम्म।
हमरा शराब का मत जे अथी में जरूरी में हमरा जाना तानी। आ हम तो रोकहूँ ला शराब के दू हजार बारह से पुलिस प्रशासन डीएम से सभे से लड़तानी हम।
रउआ?
तब कोई हमरा बात के ध्यान ता तब पब्लिक नु मिट गए, एक ही गांव के सारा आदमी मिट गए ग्यारह आदमी।
ग्यारह आदमी। अभी कितना लोग के आँख के रोशनी चल गई बा, कितना लोग के तबीयत भी ज़्यादा खराब बा।
सब पुलिस प्रशासन ई सब आदमी हमनी के पूर्ति करी। मान ली जे एकर तो उपलब्ध सरकारे न करता।
हम्म हम्म।
सबसे कानूनी जरूरी मतलब कि कानून के अपराध सरकार कइले बा। हम तो कभी भी सरकार के दोष दें ऊपर आरोप काहे ला एगो गार्जियन घर हाथ ना चला लेता, आ उ अथी सरकारे न गार्जियन बा देश के, के के जरूर बा गार्जियन?
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ऊपर हम गार्जियन बन तो ऊपर हम न रोक लगाएं कि हे नशेरी चीज बा, ऐसे बर्बादी बा, एकरा के हम रोकी।
बिल्कुल। और ई ओकर जौन मटेरियल आवता बनावे वाला उ कहाँ से आवता?
कहाँ से आवता? उ सरकारे के घर से आवता, सरकार दे रहा है उसको। उसको।
चलिए, ये, ये ऐसी महिला हैं जो कि शराब के खिलाफ डीएम से लेकर अलग अलग जगह पे शिकायत भी कर चुकी हैं और इनके पति उसके शिकार हो गए, क्योंकि स्थानीय जो प्रशासन है वो भी लापरवाही दिखाई और उचित कार्रवाई नहीं कर पाई, जिसके कारण ये घटना हुई। कई आदमी बताई रहुआ?
चौदह आदमी मत
चौ चौदह आदमी की मृत्यु हो गई है। कल दोपहर में नौ आदमी के बताते रहे लोग ओकरा बाद रात के ग्यारह आदमी तक भइल, अभी रहुआ चौदह आदमी कहत नहीं।
हाँ तब तब अ, ले जाता इन लोग एजा कह के कि हटना के ना हटना के आ डाल देता इन लोग दू गो तीन गो के काहे?
ना उ उ हमरा साथे ना होई।
मीडिया मीडिया जब बनाता तो हकीकत बताए के चाहिए। तो ले जाता इन लोग कि ग्यारह आदमी मुँह आता बताओ इन लोग न्यूज पेपर में दू आदमी तीन आदमी के।
ना, उ तो गलत बात बा, कोई भी होखे जे भी करे उ गलत बा।
हम्म? तो हमनी के मोबाइल पे नहीं सुन सुनत, हमनियो के सुनत हई सुन, ई मत जानी कि नहीं सुन सुनत। या जे जे मुअल बा वो लोग के हालत देखत हई लोग। आ का कार्रवाई होता? कुछ परसों से आज तले का भइल बा? कुछ कार्रवाई भइल बा?
इलाज ठीक से होता कि ना? जे भर्ती बा पीएमसी
इलाज के के कुछ नहीं के होत। इलाज होई तो आदमी खत्म होई। लोग डॉक्टर के भीड़ भागल कि हाँ आदमी बच जाई, लेकिन वो जो जहर के सुई दे दे के मुइले मान लो। इलाज होई तो आदमी हमनी के ना खत्म होई।
जहर जहरीला शराब रहे, जहरीला जौन रहे उ शराब रहे, आ ओकर डॉक्टर के भी इलाज के सही ना रहे, ना भेल ना।
तब जहरीला शराब रहे तो शराब के काटे के दवाई देवे के चाही नु, तो दवाई नहीं खन लोग कैले ले ले जाके ढील के मुँह मान लो।
यहाँ के लोगों का आरोप है कि प्रशासन ने भी सही से इलाज नहीं कराया, जिसके कारण ये इतनी बड़ी दुर्घटना हुई। और इस गांव के इस गांव के 14 लोगों की मृत्यु हो गई है एवं बहुत सारे लोगों का तबीयत अभी भी खराब है।
अब Chhapra भर्ती। लोग वो लोग
और एक बात और है कि बहुत सारे लोगों की आंखों की रोशनी भी चली गई है। इसके लिए प्रशासन क्या कार्रवाई करेगी, इन लोगों को क्या मुआवजा मिलेगा?
क्या मिल रहा? कुछ नहीं मिला है परसों से क्या मिला? कुछ भी नहीं मिला है।
अच्छा, के के आयल रहलक ह?
हर एक आदमी आए थे, विधायक जी आए थे, यहाँ मुखिया जी आए थे, सरपंच आए थे, डीएसपी आए थे, एसपी आए थे, लेकिन कोई कुछ नहीं सहारा करके गए।
आ रूढ़ी जी आयल रहल कि ना उनकर क्षेत्र?
नहीं, वो लोग नहीं आए थे।
वो लोग ना आयल रहलक ह।
उन लोगों का गाड़ी आया था, रूही जी का, हाँ, एम्बुलेंस आया था, लेकिन वो लोग कोई नहीं आया था।
गाड़ी खाली आयल रहलक ह। स्थानीय जो भी नेता हैं, जो भी प्रतिनिधि हैं, जनप्रतिनिधि, उनको आना चाहिए।
भाषण करके जा रहे।
जे आवता उ भाषण करके जाता।
हाँ, नेता आ रहे हैं, भाषण करके जा रहे हैं। क्या हेल्प दे रहे हैं इन लोगों को गरीब का? कोई हेल्प दिए हैं? खाली आ रहे हैं, उम्मीद जगा के जा रहे हैं, बाकी कुछ नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे
लोग
कार्रवाई करते तो वो पकड़े नहीं जाते अभी तले।
अभी पकड़ाइल बने कि ना?
नहीं पकड़ाए हैं, दूसरे दूसरे कोई पकड़ाए हैं, अभी तक नहीं पकड़ाए हैं। कार्रवाई कर, क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं कर रहे हैं। गरीब इंसान को और ले जाके मार रहे हैं।
जो शराब बेचने वाले हैं उनकी गिरफ्तारी अभी तक नहीं हुई है और ये लोग बता रहे हैं कि 14 लोगों की मृत्यु हुई है ज- और स- प्रशासन के तरफ से जो खबर आ रही है उसमें मात्र 11 लोगों को दिखाया जा रहा है।
पाँच रुपये देवे थे एगो
पूरा लोग हेकरा खातिर धौरल छल आ पैसा वाला ने धौरत हई हो
उनकर मम्मी है।
मम्मी बारी कय दू गो लड़का यहाँ के।
सकलदीप महतो
बबुआ ह।
अच्छा,
उमन महतो
ये जो आप घर देख रहे हैं यहाँ पे, इस घर से दो लोग की मृत्यु हुई है और जहरीले शराब पीने से। जो शराब बेचने वाले हैं उनकी गिरफ्तारी अभी तक नहीं हुई है। नहीं क्या बोलनो तब
ना का
और उनकी गिरफ्तारी अभी तक नहीं हुई है। इसमें प्रशासन की बहुत बड़ी लापरवाही है।
खोजवावे ला नहीं हमरा आज के डेट में हमरा चाहिए
ए अरुण।
अब
चार जि, जिसको जिसको नाम धरे हैं सर वेंडर को, वो मेरे को आज के डेट में वो चे- जितने वेंडर को नाम धरा गया है वो मेरे को हाजिर चाहिए आज चौ बारह घंटा के अंदर में।
दारू बेचे वाला लोग फिर घुमाता।
हाँ हाँ, फिर ही घूम रहे हैं, पुलिस कुछ भी नहीं कर रही है। यही
अच्छा, का डिमांड बा प्रशासन से रउआ?
प्रशासन से भी तो यही डिमांड है कि जितना आदमी है नाम धरा गया उनको पहले गिरफ्तार कर पब्लिक के सामने लाएं कि भाई क्यों ऐसे किए, जहर क्यों दिए, जहर क्यों दिए।